तो दोस्तों हम लोग <clears throat> लैप WINDING और वेव WINDING पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो लैप और वेव ये दो WINDING होता है डीसी मशीन में, ठीक है। तो इसमें हम लोग एक शब्द सुन रहे हैं, जैसे पढ़ रहे हैं पैरेलल पाथ, समानांतर पथ जो होता है, पैरेलल रास्ता जो होता है करंट प्रवाहित होने का, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग को आज जानना है कि पैरेलल पाथ क्या होता है, जिसे जो हम लोग लैप WINDING कर रहे हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आपको पैरेलल पाथ की जो संख्या है, पैरेलल पाथ की जो संख्या होता है, ठीक है, आपका पथ की संख्या जो होता है वो आपका क्या ज़्यादा होता है, ठीक है, ज़्यादा होता है पैरेलल पथ में। क्यों? क्योंकि ये आपको क्या है, समानांतर में जोड़ा जाता है, पैरेलल में जोड़ा जाता है। कहने का मतलब है, जैसे मान लीजिए कि लैप WINDING में क्या होता है, ये जैसे मोट आपका मशीन हो गया, इसमें लैप WINDING किया गया है। तो लैप WINDING में क्या होता है कि आपका ये हो गया, एक जगह यहाँ कनेक्ट होगा, ठीक है, यहाँ मान लीजिए आपको प्लस मिलेगा, यहाँ माइनस मिलेगा, ठीक है। तो इसमें जैसे आप ये देख सकते हैं, ये आपको अलग-अलग जो ये पैरेलल पाथ है, पाथ कहने का मतलब है करंट प्रवाह का रास्ता, ठीक है, करंट के लिए रास्ता, ठीक है। तो इसमें रास्ता जो है एक से अधिक है, ठीक है। अगर आपका सिंपल सिंपलेक्स WINDING है, ठीक है, सिंपल आपका जैसे लैप WINDING होता है, उसमें करंट प्रवाह के रास्ता कितना, दो हो जाता है, सिंपल है तो, ठीक है। वही फिर आपका ड्यूप्लेक्स हो जाएगा तो दो हो जाता है, ठीक है, फिर ट्रिप्लेक्स हो जाता है तो तीन हो जाता है, ठीक है। तो यही हमें समझना है कि क्या होता है। देखिए पैरेलल रास्तों के मत, रास्तों का मतलब हो गया, जैसे मान लीजिए कि ये आपका एक वायर है, ठीक है, इस वायर से 10 एम्पियर का करंट प्रवाहित हो सकता है। इस वायर से मान लीजिए यहाँ प्लस और माइनस सप्लाई है, इस तार से 10 एम्पियर की करंट सप्लाई प्रवाहित हो सकती है, ठीक है। फिर यदि हमें मान लीजिए कि 20 एम्पियर का ले जाना है तो हम इसके पैरेलल में एक दूसरा तार जोड़ के ले जा सकते हैं, ये 10 एम्पियर ले जाएगा, ठीक है। तो इन दोनों में क्या हो जाएगा, बंटवारा हो जाएगा, ठीक है। क्या हो गया, बंटवारा हो गया, 10-10 एम्पियर दोनों तार से आपका क्या हो रहा है, प्रवाहित होने लगा, ठीक है। तो पैरेलल में जब जुड़ गया तो क्या होगा कि करंट यहाँ पर बट बंटवारा हो गया, बट गया, तो इसमें क्या होगा, करंट का मान बढ़ गया। यहाँ सेम, यहाँ पर आपको सप्लाई जो मिलेगा 20 एम्पियर का मिलेगा, ठीक है। अब देखिए, अब मान लीजिए कि आपको 30 एम्पियर की ज़रूरत है, तो इसमें एक और तार आप क्या करिएगा, पैरेलल में जोड़ दीजिएगा, तो ये भी 10 एम्पियर सहन करेगा दस एम्पियर, तो तीस एम्पियर हो गया, ठीक है। तो कहने का मतलब है इसमें जो है इस सर्किट में आपका पैरेलल रास्तों की संख्या कितना हो गया, एक, दो और ये तीन, तीन हो गया। तो जितना आपको पैरेलल रास्तों की संख्या बढ़ेगा उतना आपका करंट केयरिंग बढ़ेगा, मतलब करंट का मान अब बढ़ते चला जाएगा, ठीक है। तो वही लैप वाइंडिंग में होता है कि आपका जो वाइंडिंग होता है ये पैरेलल में जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो देखिएगा जब पैरेलल और सीरीज सर्किट आप पढ़िए पढ़े पढ़िए गए या पढ़े होंगे, ठीक है। सीरीज जब होता है तो सीरीज में जब सेल को जोड़ा जाता है, बताए थे इसके पहले वीडियो में भी, जैसे ये हमारा सेल हो गया, इसको अगर हम सीरीज में जोड़ रहे हैं, दो दो वोल्ट का अगर है तो हमें यहाँ पर प्लस और यहाँ माइनस कितना छः वोल्ट मिल जाएगा। अब वही अगर मान लीजिए कि हम यही तीन बैटरी को ये पैरेलल में हमने जोड़ दिया, पैरेलल में जोड़ दिया, तो यहाँ पर हमें कितना मिलेगा, दो वोल्ट मिलेगा। मगर अब मान लीजिए कि ये जो एक एम्पियर का, मान लीजिए एक एम्पियर का आपका बैटरी है, तो एक एम्पियर एक एम्पियर तीनों का हो गया, तो यहाँ पर वोल्टेज आपको दो वोल्ट मिलेगा, मगर करंट का मान हो जाएगा तीन एम्पियर, ठीक है। अब वही जब आप सीरीज में जोड़े हैं तो आपको मिलेगा छः वोल्ट, छः मिलेगा, मगर एक एक एम्पियर का तीनों है तो करंट आपको एक ही एम्पियर मिलेगा, ठीक है। कि सीरीज में जब जोड़िएगा तो आपको वोल्टेज का मान बढ़ेगा और करंट का मान एक का जितना होगा उतना ही टोटल करंट होगा। मतलब यदि अगर मान लीजिए कि इस बैटरी का करंट एक एम्पियर है कैपेसिटी, तो ये सीरीज में जुटा हुआ है तो टोटल जो सर्किट का आपका मतलब कैपेसिटी होगा एक एम्पियर ही होगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि जब सीरीज में जोड़िएगा वोल्टेज बढ़ेगा, करंट का मान एक जो आपका एक है वायर, मान लीजिए जैसे कि मान लीजिए कि हम ये सीरीज में जोड़ दिए, ये दो वाइंडिंग हो गया, सीरीज में हम जोड़ दिए, तो सीरीज में जोड़ने में मान लो कि ये सौ वोल्ट आपका उत्पन्न कर रहा है, ये सौ वोल्ट उत्पन्न कर रहा है, इसका कैपेसिटी है पाँच एम्पियर, इसका भी कैपेसिटी है पाँच एम्पियर, ठीक है। यहाँ पर आपको प्लस मिला, यहाँ पर आपको माइनस मिला। तो जब ये सीरीज में जुड़ा हुआ है, सीरीज में है, तो कहने का मतलब है यहाँ वोल्टेज हो जाएगा आपका 200 वोल्ट, मगर करंट जब आइएगा आई मतलब करंट, तो पाँच एम्पियर ही होगा, ठीक है, पाँच एम्पियर ही होगा। क्यों? क्योंकि आपका यहाँ पर वोल्टेज का मान बढ़ेगा, करंट का मान नहीं बढ़ेगा। यही सेम आप अगर वाइंडिंग को पैरेलल में जोड़ देते हैं, ठीक है, पैरेलल में जोड़ देते हैं, अब जैसे मान लीजिए ये आपका WINDING हो गया और ये WINDING हो गया, ठीक है, ये आपको पैरेलल में जोड़ दिया गया, ठीक है। तो मान लीजिए कि ये पाँच एम्पियर और सौ वोल्ट उत्पन्न कर रहा है, ये भी पाँच एम्पियर और सौ वोल्ट उत्पन्न कर रहा है, तब जाके यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, प्लस और यहाँ माइनस। तो यहाँ पर आपको देखिए वोल्टेज का मान सेम रहेगा। जब समानांतर में जोड़िएगा ना तो ये पहले पाँच को जोड़ दीजिए, ये मान लीजिए कि और इसमें जोड़ते चले जाइए तो एक सर्किट का, ये एक सर्किट का जो वोल्टेज होगा, कुल वोल्टेज यहाँ होगा सौ वोल्ट होगा। अब करंट यहाँ पर जुट जाएगा, पाँच एम्पियर इसका, पाँच एम्पियर इसका, दस एम्पियर हो गया, ठीक है। तो वही पैरेलल में आपका करंट का मान बढ़ता है और सीरीज में वोल्टेज का मान बढ़ता है, ठीक है। लैप WINDING में जब आप आगे हम लोग को पढ़ना है मल्टीप्लेक्स WINDING जो होता है, ठीक है, मल्टीप्लेक्स लैप WINDING, ठीक है, लैप WINDING, ठीक है। एक हो जाता है आपका, सबसे पहला हो जाता है सिंप्लेक्स, सिंप्लेक्स लैप WINDING, ठीक है। तो सिंप्लेक्स लैप WINDING में जब जाइएगा तो ए, ए का मतलब आपका हो जाता है पैरेलल रास्तों की संख्या, पैरेलल रास्तों की संख्या, पैरेलल पथ की संख्या, ठीक है, पैरेलल पथ की संख्या, समानांतर रास्तों की संख्या, किसका, करंट प्रवाह के लिए, ठीक है। तो ए बराबर आपका कितना रहेगा, दो, मतलब ए बराबर ये आपका पी हो जाता है, पोल जितना है उतना आपका करंट प्रवाह के रास्ता है, ठीक है। ए बराबर पी हो जाता है सिंप्लेक्स लैप में, ठीक है। फिर जब आप मल्टीप्लेक्स में जाइएगा, मल्टीप्लेक्स कहने का मतलब हो गया कि इसमें मल्टीप्लेक्स में तीन प्रकार का होता है, एक हो जाता है ड्यूप्लेक्स, एक हो जाता है ट्रिप्लेक्स और एक हो जाता है क्वाडप्लेक्स। देखिए ड्यूप्लेक्स का मतलब हो जाता है दो, ट्रिप्लेक्स का मतलब हो जाता है तीन और क्वाडप्लेक्स का मतलब होता है चार, याद रखिएगा, ठीक है। तो जब ड्यूप्लेक्स में, मल्टीप्लेक्स में, मल्टीप्लेक्स जो WINDING होता है वो आपका दो प्रकार, तीन प्रकार का हो जाता है, ठीक है। ड्यूप्लेक्स, तो ड्यूप्लेक्स में जब आप जाइएगा, ड्यूप्लेक्स में इसमें पैरेलल रास्तों की संख्या जो होता है दो गुना होता है, यानी कि पोल का दो गुना हो जाता है, ए बराबर टू पी हो जाता है, ए बराबर टू पी हो जाएगा ड्यूप्लेक्स में। और जब ट्रिप्लेक्स में जाइएगा तो ए बराबर हो जाएगा, पैरेलल रास्तों की संख्या हो जाएगा थ्री पी, यानी कि पोल का तीन गुना। फिर क्वाडप्लेक्स में जब जाइएगा तो ए बराबर आपका हो जाएगा फोर पी, यानी कि पोल का चौगुना पैरेलल रास्तों की संख्या, ठीक है। तो ये आप समझ गए होंगे।
ड्यूप्लेक्स है तो टू पी, ट्रिप्लेक्स में थ्री पी और क्वाडप्लेक्स में फोर पी, यानी कि पोल का चौगुना आपका पैरेलल रास्तों की संख्या। ए बराबर याद रखिएगा पैरेलल रास्तों की संख्या, ये स्मॉल ए भी दे सकता है, ठीक है। तो अब हमें ये मतलब समझ गए होंगे आप लोग कि पैरेलल रास्तों की संख्या क्यों बढ़ाया जाता है। जैसे मान लीजिए कि ये मशीन है, इसमें से ये चार रास्ता अगर है करंट प्रवाह के लिए, चार रास्ता अगर है, ठीक है, यहाँ से आपको प्लस और यहाँ माइनस, तो जब चार रास्ते कहने का मतलब हो गया कि ये चार आपका तार हो गया, ठीक है। एक वायर से पाँच एम्पियर अगर प्रवाहित होता है तो यहाँ पर टोटल आपको बीस एम्पियर मिलेगा, ठीक है। सेम जब वेव वाइंडिंग में जाइएगा तो आपको उसमें करंट प्रवाह का केवल दो ही रास्ता होता है, करंट प्रवाह का एक ये और एक ये, एक ये और एक ये, मतलब दो ही रास्ता होता है, ठीक है। दो रास्ते के कारण क्या होता है कि यहाँ पर वोल्टेज का मान, इसका जितना वोल्टेज है, वोल्टेज यहाँ तो मान लीजिए कि ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि अंदर जो वाइंडिंग जोड़ा गया है सब सीरीज में है, ठीक है। सीरीज में जोड़ने पर यहाँ मान लीजिए वोल्टेज जब मान बढ़ जाएगा, मगर करंट का मान मान लीजिए कि ये दस एम्पियर अगर एक वायर का कैपेसिटी है तो यहाँ पर करंट का मान दस एम्पियर रहेगा, ठीक है। तो ये लैप और वेव में अंतर होता है, समझ गए होंगे। तो ये हमारा है लैप वाइंडिंग, कि जिस वाइंडिंग में कॉइल के संयोजक सिरे एक दूसरे पर चढ़े हुए रहते हैं वह लैप वाइंडिंग कहलाता है। लैप वाइंडिंग को पैरेलल या समानांतर वाइंडिंग भी कहते हैं, याद रखिएगा। लैप वाइंडिंग पैरेलल या समांतर वाइंडिंग कहते हैं। इस वाइंडिंग में समांतर पथों की संख्या पोल की संख्या के बराबर होता है। देखिए सिंप्लेक्स में बराबर हो जाता है, जब आप सिंप्लेक्स लैप वाइंडिंग में जाइएगा तो बराबर होगा, फिर बढ़ेगा भी। लैप वाइंडिंग का प्रयोग अधिक करंट धारा उत्पन्न करने वाले आर्मेचर में किया जाता है। यह वाइंडिंग दो प्रकार का होता है। देखिए लैप वाइंडिंग जो आपका होता है वो दो प्रकार का हो जाता है। पहला आपका होता है सिंप्लेक्स लैप वाइंडिंग और दूसरा होता है मल्टीप्लेक्स लैप वाइंडिंग, ठीक है। दो प्रकार का होता है, सिंप्लेक्स लैप वाइंडिंग और मल्टीप्लेक्स लैप वाइंडिंग, ठीक है। तो सिंप्लेक्स लैप वाइंडिंग में कह रहा है कि इस लैप वाइंडिंग में कॉइल का पहला व अंतिम सिरा साथ वाले कम्यूटेटर सेगमेंट पर लगाया जाता है। यह वाइंडिंग छोटे और मध्यम साइज के आर्मेचर पर किया जाता है। इसमें कम्यूटेटर पिच वाई सी का मान एक रखा जाता है। तो हम लोग देख रहे हैं सिंप्लेक्स लैप वाइंडिंग, ठीक है। तो सिंप्लेक्स लैप वाइंडिंग होता है जो, इसमें क्या होता है कि आपका एक कॉइल होता है, ठीक है, आपका एक कॉइल है और दो पैरेलल रास्तों की संख्या है, ठीक है। जैसे मान लेते हैं यहाँ पर ये कार्बन ब्रश हो गया, यहाँ से ये एक रास्ता हो गया, यहाँ एक कार्बन ब्रश हो गया, ठीक है, आपका ये वाइंडिंग हो गया, ठीक है। तो ये जो होता है ये सिंप्लेक्स लैप वाइंडिंग है, ठीक है, सिंप्लेक्स लैप वाइंडिंग हो गया। इसमें पैरेलल रास्तों की संख्या कितना हो गया, दो हो गया, ठीक है। तो देखिए जितना पैरेलल रास्तों की संख्या होगा उतना ही कार्बन ब्रश की संख्या भी रहेगा, कार्बन ब्रश, ठीक है। अगर मान लीजिए कि क्वाडप्लेक्स जैसे है जिसमें चार पैरेलल रास्तों की संख्या हो रहा है तो वहाँ पर कार्बन ब्रश की संख्या भी चार रहेगा, ठीक है। अगर आठ रह रहा है पैरेलल रास्तों की संख्या तो कार्बन ब्रश की संख्या भी आठ रखा जाता है, ठीक है। तो जितना आपका पैरेलल रास्तों की संख्या रहेगा उतना आपको कार्बन ब्रश की भी ज़रूरत पड़ेगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, लैप वाइंडिंग में पैरेलल रास्तों की संख्या किस पर निर्भर करता है, पोल पर निर्भर करता है, ठीक है। सिंपल है मतलब सिंप्लेक्स लैप वाइंडिंग है तो ए यानी कि पैरेलल रास्तों की संख्या पी के बराबर रहता है, ए बराबर पी होता है, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं इसमें, देखिए कह रहा है कि इस लैप वाइंडिंग में कॉइल का पर पहला व अंतिम सिरा साथ वाले कम्यूटेटर सेगमेंट पर लगाया जाता है। देखिए जैसे ये वाइंडिंग हो गया, ठीक है, वाइंडिंग है तो इसका ये जो पहला है ये अंतिम हो गया, फिर इसका पहला यहाँ से शुरू हुआ, फिर ये अंतिम हो गया, ठीक है। तो कह रहा है कि पहला व मतलब कि लैप जैसे इसका अंतिम सिरा हो गया इस वाइंडिंग का, और इस वाइंडिंग का पहला सिरा एक सेगमेंट पर है, ठीक है। तो कहने का मतलब है इसमें हर सेगमेंट के बीच में, मतलब हर कॉइल के बीच में कितने सेगमेंट का गैपिंग रह रहा है, एक सेगमेंट का, एक कम्यूटेटर सेगमेंट का गैपिंग है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर कम्यूटेटर पीछे यानी कि वाई सी का मान कितना रहेगा, एक रहेगा, ठीक है। वाई सी का मान कितना रहेगा, एक रहेगा, ए बराबर पी रहेगा, ठीक है। तो कम्यूटेटर सेगमेंट पर लगाया जाता है। यह वाइंडिंग छोटे और मध्यम साइज के आर्मेचर पर किया जाता है। इसमें कम्यूटेटर पिच वाई सी का मान एक रखा जाता है, ठीक है। तो आपका जो सिंप्लेक्स लैप वाइंडिंग है इसमें क्या है आपका वाई सी यानी कि कम्यूटेटर सेगमेंट का मान कितना रहेगा, एक रहेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें आपका क्या है, जो सेगमेंट के बीच में, कॉइल सेगमेंट के बीच में गैपिंग है वो कितना है, एक एक, एक के बाद फिर इसी का दूसरा सिरा यहाँ पर हो जा रहा है। जैसे मान लीजिए कि पहला सिरा किसी भी वाइंडिंग का पहला सिरा हम क्या कर रहे हैं, जैसे ये आपका कॉइल वन जो है इसका पहला सिरा सेगमेंट वन पर है और दूसरा सिरा सेगमेंट टू पर है, ठीक है। तो इसके बीच में गैपिंग कितना हुआ, एक सेगमेंट का, ठीक है। तो वाई सी का मान एक रहेगा और ए बराबर पी रहेगा, ठीक है। फिर आगे हम देखते हैं मल्टीप्लेक्स लैप वाइंडिंग, ठीक है। तो जब मल्टीप्लेक्स लैप वाइंडिंग जो है इसमें देखिए क्या होता है कि मल्टीप्लेक्स लैप वाइंडिंग में ब्रशों के मध्य समानांतर में दो या दो से अधिक अलग-अलग इंसुलेटेड वाइंडिंग होती है। जब पोल की संख्या को बढ़ाए बिना समानांतर पथों को बढ़ाने की आवश्यकता होती है तो सिंप्लेक्स लैप वाइंडिंग की अपेक्षा मल्टीप्लेक्स लैप वाइंडिंग किया जाता है। मल्टीप्लेक्स लैप वाइंडिंग में कॉइल की संख्या स्लॉट की संख्या की दो या तीन या चार गुनी तक होती है। यह वाइंडिंग निम्न तीन प्रकार का होता है। देखिए मल्टीप्लेक्स लैप वाइंडिंग कितने प्रकार का होता है, तीन प्रकार का हो जाता है, ठीक है। पहला है आपका ड्यूप्लेक्स लैप वाइंडिंग। देखिए ड्यूप्लेक्स में क्या होता है, ड्यूप्लेक्स वाइंडिंग में जब जाइएगा तो वाई सी यानी कि कम्यूटेटर पिच का मान कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। क्यों? इसमें देखिए जैसे ये प्रथम जो ये कॉइल है इसका पहला सिरा पहले सेगमेंट पर है और दूसरा सिरा जो है वो तीसरे सेगमेंट पर है, ठीक है। कहने का मतलब है कि इसके, इसमें गैपिंग कितना हो गया, दो सेगमेंट का गैपिंग हो जा रहा है, इसलिए इसमें वाई सी का मान कितना रहेगा, दो रहेगा, ठीक है। तो यहाँ दिया जाएगा कि इस वाइंडिंग में कम्यूटेटर पिच का मान दो रखा जाता है, अर्थात कॉइल एक का प्रथम सिरा जिस सेगमेंट से तथा अंतिम सिरा तीसरे, ये कॉइल जो वन है ना इसका प्रथम सिरा यहाँ जिस दिया हुआ ना यहाँ पहला होगा, पहले सेगमेंट से तथा अंतिम सिरा तीसरे सेगमेंट से जोड़ा जाता है, जिससे प्रत्येक सिरा के मध्य दो का अंतर होता है। देखिए प्रत्येक कॉइल मतलब कॉइल का जो टर्मिनल है, टर्मिनल कहने का मतलब होता है कि सिरा जहाँ से आप जोड़ते हैं उसको, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि ये कॉइल है, कॉइल हो गया तो ये पहला सिरा हो गया शुरुआती और ये अंतिम सिरा होगा। हर कॉइल में कितना, दो सिरा होता है, दो सिरा का मतलब टर्मिनल होता है, ठीक है।
तो इसमें जो ड्यूप्लेक्स लैप WINDING है इसमें आपका क्या है कि कम्यूटेटर पिच का मान कितना है, दो रखा जाएगा, ठीक है। इसमें जो होगा ए बराबर हो जाएगा टू पी हो जाएगा, याद रखिएगा। मतलब ड्यूप्लेक्स लैप WINDING में ए बराबर हो जाएगा टू पी। टू क्यों हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर कम्यूटेटर सेगमेंट के मध्य गैपिंग कितना है, दो, <clears throat> दो सेगमेंट का गैपिंग है, वाई सी का मान यहाँ पर दो है, ठीक है। अगला हमारा है कि ट्रिप्लेक्स लैप WINDING, ठीक है। जब ट्रिप्लेक्स में हम आते हैं तो जब ट्रिप्लेक्स WINDING में आइएगा आप, ट्रिप्लेक्स में, इसमें क्या है कि वाई सी का मान आपका तीन हो जाएगा, ठीक है। तो ए बराबर हो जाएगा थ्री पी, यानी कि पोल का तीन गुना हो जाएगा ट्रिप्लेक्स WINDING में, ठीक है। इसमें देखिए कॉयल का पहला सिरा पहले सेगमेंट से, तो दूसरा सिरा आपका सीधा हो जा रहा है चौथे से, ठीक है। यानी कि इसमें गैपिंग कितना हो गया, तीन हो गया, तीन सेगमेंट का गैपिंग हो रहा है, इसलिए यहाँ पर ए बराबर थ्री पी हो जाएगा, ठीक है। और याद रखिएगा पैरेलल रास्तों की जितना संख्या रहेगा, अगर पूछा जाए जैसे कि ट्रिप्लेक्स हो गया तो इसमें ए का मान जितना रहेगा उतना ही कार्बन ब्रश भी आप उपयोग कर, करना पड़ेगा। मतलब पैरेलल रास्तों की संख्या जितना उतना ही कार्बन ब्रश की संख्या भी होता है, ठीक है। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि मान लीजिए कि ट्रिप्लेक्स WINDING, लैप WINDING में आपका जो है ये पैरेलल रास्तों की संख्या दस है तो कितना कार्बन ब्रश का उपयोग करना पड़ेगा, तो दस उपयोग करना पड़ेगा, ठीक है। अगला है क्वाड। तो क्वाडप्लेक्स में जब जाइएगा तो आपका वाई सी का मान हो जाता है चार, यानी कि कॉयल का प्रथम सिरा पहले सेगमेंट पर, तो दूसरा सिरा आपका कहाँ हो जाएगा, पांचवें सेगमेंट में, पांचवें में हो जाता है, ठीक है। वहाँ पर वाई सी का मान हो जाएगा चार और ए बराबर यानी कि पैरेलल रास्तों की संख्या हो जाएगा फोर पी, यानी कि पोल का चौगुना, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि इस लैप WINDING में कम्यूटेटर पिच का मान चार रखा जाता है, अर्थात कॉयल का प्रथम सिरा पहले सेगमेंट से और अंतिम सिरा पांचवें सेगमेंट से जुड़ा रहता है। अंतिम सिरा पांचवें सेगमेंट से आपका क्या रहेगा, जुड़ा रहेगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि समझ गए होंगे लैप WINDING, ठीक है। लैप WINDING में आपका, लैप WINDING में जो सिंप्लेक्स लैप WINDING था उसमें क्या था, पैरेलल रास्तों की संख्या क्या था, दो था, ठीक है। जैसे ये आपका winding हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये कार्बन ब्रश है, दोनों साइड कार्बन ब्रश है। देखिए पैरेलल रास्तों की संख्या इसमें दो है तो कार्बन ब्रश की संख्या दो रहेगा, ठीक है। फिर मान लीजिए कि ड्यूप्लेक्स वाइंडिंग अगर हो जाता है, ड्यूप्लेक्स अगर वाइंडिंग हो गया तो क्या हो जाएगा कि पैरेलल रास्तों की संख्या डबल हो जाएगा। तो जब डबल होगा तो आपका क्या हो जाएगा, कार्बन ब्रश की संख्या भी, ठीक है, बढ़ जाएगा। देखिए यहाँ से एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया और एक ये ये हो गया, ठीक है। यहाँ पर आपको चार कार्बन ब्रश की ज़रूरत पड़ जाएगा, ठीक है। मतलब पोल के अनुसार होता है, पोल कितना है, दो पोल है तो चार, तीन पोल है तो छः, जितना पोल के ऊपर है, दो तीन तो नहीं होगा, दो चार छः आठ होता है, ठीक है। तो वो आगे पोल पर निर्भर करता है, ठीक है। तो इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि जो आपका सिंपलेक्स जैसे लैप वाइंडिंग हो गया उसमें ए बराबर पी रहेगा, यानी कि उसमें कम ये कम्यूटेटर सेगमेंट यानी कि वाई सी का मान कितना है, एक है, ठीक है, सिंपलेक्स में। जब आप ड्यूप्लेक्स में जाइएगा तो ए बराबर दो पी और वाई सी बराबर दो, ठीक है। फिर ट्रिप्लेक्स में जब जाइएगा तो ए बराबर थ्री पी वाई सी बराबर थ्री, याद रखिएगा। फिर क्वाड्रप्लेक्स में जब जाइएगा तो ए बराबर फोर पी वाई सी बराबर चार, ठीक है। कहने का मतलब अगर पूछा जाए कि क्वाड्रप्लेक्स वाइंड लैप वाइंडिंग में पोल की संख्या पाँच छः है, मान लीजिए छः है, तो पैरेलल रास्तों की संख्या कितना होगा, छः चौका चौबीस यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए क्या है कि जो ये सब मल्टीप्लेक्स लैप वाइंडिंग जो होता है इसका प्रयोग करने में एक जैसे कि हानि होता है, लॉस क्या होता है ये देख लेना है, ठीक है। देखिए सिंपलेक्स लैप वाइंडिंग में क्या हो जाता है, इसका प्रयोग मध्यम और जैसे कि मीडियम <clears throat> जो आपका मशीन होता है, मीडियम पावर का, मीडियम पावर का जो मशीन है उसमें सिंपलेक्स लैप वाइंडिंग ही किया जाता है, ठीक है। जब आप मल्टीप्लेक्स वाइंडिंग करिएगा ना, मल्टीप्लेक्स, तो इसमें हानि होता है। क्या हानि होगा, देखिए जब पैरेलल रास्तों की संख्या ज़्यादा बढ़ेगा पैरेलल रास्तों की संख्या ज़्यादा बढ़ेगा तो इसमें क्या हो कि वोल्टेज ड्रॉप ज़्यादा होने लगता है, यानी कि वोल्टेज का मान आपको क्या हो जाएगा, टर्मिनल पर कम होने लगेगा। जितना पैरेलल रास्तों की संख्या बढ़ेगा वोल्टेज का मान आपका क्या है, कम होते चला जाता है, ठीक है। दूसरा इसमें ये दिक्कत है कि जितना पैरेलल रास्तों की संख्या होगा उतना आपको क्या करना पड़ेगा, कार्बन ब्रश का उपयोग करना पड़ेगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर कार्बन ब्रश आप उपयोग करते हैं तो देखिए जितना कार्बन ब्रश का आप उपयोग करेगा उतना ही कम्यूटेटर पर क्या होता है, कार्बन ब्रश क्या करता है, घर्षण करता है, घिसता है। तो जित ज़्यादा अगर कार्बन ब्रश हम उपयोग कर रहे हैं तो यहाँ पर घर्षण लॉस का मान भी बढ़ जाता है। क्या होगा, घर्षण यानी कि मैकेनिकल लॉस का मान भी बढ़ जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा कि जो मल्टीप्लेक्स लैप WINDING है उसके प्रयोग में एक ये सब हानि होता है, ठीक है। Thank you दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। पूरा अगर ITI ELECTRICIAN THEORY तैयारी करना चाहते हैं तो।